एक्सरसाइज 1.1 के कुछ क्वेश्चंस हमने करने थे 17 टू 22 क्वेश्चंस अगर आप देखें तो इन सब में उन्होंने कहा है कि फंक्शंस कुछ दिए हैं और उनकी हम डोमेन फाइंड करें। तो इन सब की हम देखते हैं कि किस तरह से डोमेन फाइंड करनी है। अब डोमेन में ये चीज़ होती है कि अगर कोई ऐसी वैल्यू जिस पे फंक्शन अनडिफाइन हो जाए तो वो हमारी डोमेन में शामिल नहीं होता, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग अब हम देखेंगे कि डोमेन किस तरह से हमने फंक्शंस की फाइंड करनी है। ये क्वेश्चन नंबर 17 देख लें, इसमें हमने क्या फाइंड करनी है, डोमेन। अब जैसे हम देख सकते हैं यहाँ पे कि जो फंक्शन गिवन है, अगर हम फंक्शन में x की जगह पर वन पुट कर दें, ठीक है, तो ये फंक्शन हमें क्या वैल्यू देगा, ज़ीरो। लेकिन अगर हम वन से एक्सीड करें, यानी वन से हम बड़ी वैल्यूज़ की तरफ जाएं, जैसे कि टू थ्री फोर चलते जाएं, तो हमारे पास जो भी वैल्यू आएगी उस वैल्यू को जब हम उस वैल्यू को जब स्क्वायर रूट लेंगे तो हमारे पास एओर्टा की फॉर्म में वैल्यू आएगी, यानी इमेजिनरी वैल्यू आ जाएगी, यानी फंक्शन जो है वो प्रॉपर हमें वैल्यू नहीं देगा। तो इसलिए इसकी डोमेन क्या होगी कि one x less than equal to one, यानी एक्स की वैल्यू जो है वन हो या वन से छोटी होनी चाहिए, वन से एक्सीड नहीं करनी चाहिए। क्योंकि अगर हम एक्स की जगह पर टू पुट करें यहाँ पर, तो देख सकते हैं आपके जब एक्स की जगह पर टू पुट करेंगे तो टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर। तो वन में से जब फोर माइनस करोगे क्या आएगा, माइनस थ्री। तो माइनस थ्री का स्क्वायर रूट हम ले सकते हैं? नहीं, तो वो एओर्टा देगा हमें। बिल्कुल ऐसे ही अगर टू के बजाय थ्री पुट कर दे तो थ्री का स्क्वायर नाइन, वन में से जब नाइन माइनस करोगे तो वो भी क्या देगा, माइनस एट। तो मतलब कहने का ये है कि जब भी आप वन से कोई बड़ी वैल्यू इधर एक्स की जगह पुट करोगे, टू थ्री फोर कुछ भी, तो उसको जब वन से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बाद में वो जो हमें वैल्यू देगा वो माइनस की फॉर्म में देगा, और उसका जब हम स्क्वायर रूट लेंगे तो वो एओर्टा आ जाएगा। तो इसलिए फंक्शन जो है वो डिफाइन नहीं हम हो सकेगा। डिफाइन कब होगा, अगर x की value less than equal to one रहे, यानी अगर x की वैल्यू या तो वन रहे या वन से छोटी यानी ज़ीरो रहे। देखें अगर हम यहाँ वन पुट करें तो क्या होगा, वन में से वन माइनस किया ज़ीरो, ज़ीरो का स्क्वायर रूट ज़ीरो, ठीक है। बिल्कुल ऐसे अगर x की जगह वन से छोटी वैल्यू ज़ीरो पुट कर दें तो भी क्या होगा, ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो, वन में से ज़ीरो माइनस किया वन, वन का स्क्वायर रूट वन, तो वन आंसर देगा, यानी एक प्रॉपर हमें एक पॉजिटिव वैल्यू देगा। तो इसलिए इसकी डोमेन वो होगी कि x less than equal to one, कि x की वैल्यू जो है वो x का mod less than equal to one. अगर आप गौर करें मोड का क्या मतलब है कि जब मोड हटाएंगे तो x ये जो वन है ये प्लस माइनस में आ जाएगा, यानी x की वैल्यू हम प्लस वन भी पुट कर सकते हैं, माइनस वन भी पुट कर सकते हैं, लेकिन वन से हमने एक्सीड नहीं करना, यानी आगे नहीं हमने जाना टू की तरफ, फिर चाहे वो प्लस टू में हो बात या माइनस टू में, बिल्कुल ऐसे ही उससे आगे थ्री में बात हो प्लस थ्री के साथ या माइनस थ्री में, ठीक है। तो डोमेन में क्या हम चीज़ देखते हैं, सिर्फ ये कि जिस पर फंक्शन डिफाइन हो वो उसकी डोमेन होती है, और अगर ऐसी वैल्यू जिस पे हमें लगे कि फंक्शन अनडिफाइन हो जाएगा तो उस चीज़ को हम उसकी डोमेन में से, मतलब उस चीज़ को हम उसकी डोमेन में शामिल नहीं करते, ठीक है। अब बिल्कुल ऐसे अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट देखें एटीन, तो यहाँ से आप बड़ी देख सकते हैं कि जो नीचे अगर मैं यहाँ x की जगह पर a put कर दूँ तो a माइनस ए क्या होगा, ज़ीरो, और कोई भी वैल्यू को अगर ज़ीरो से डिवाइड करो तो वो क्या देती है, इन्फिनिटी आंसर देती है, ठीक है ना। तो वो फंक्शन क्या हो जाएगा, अनडिफाइन हो जाएगा, फंक्शन तो हम डिफाइन ही नहीं कर सकेंगे। इसलिए इसकी, अ, ये जो फंक्शन है इसकी डोमेन क्या होगी, set of all real number except x is equal to a. यानी इसकी डोमेन क्या होगी कि कोई भी रियल नंबर्स में से हम कोई भी वैल्यू ले लें, बस ए नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ए होगा तो एक्स की जगह जब हम ए पुट करेंगे इधर नीचे डिनोमिनेटर में तो ए माइनस ए ज़ीरो, और कोई भी वैल्यू ऊपर कोई भी टर्म पड़ी है उसको जब ज़ीरो से डिवाइड करो तो आंसर हमें इन्फिनिटी दे देता है। तो मैंने वही चीज़ को इधर डिटेल में लिख दिया। और इसकी डोमेन क्या है, इसकी डोमेन है set of all real number except x is equal to a. A के अलावा सारे के सारे रियल नंबर कुछ भी पुट कर दो कोई ना कोई वैल्यू देगा, लेकिन ए हम नहीं लिख सकते। क्लियर? बिल्कुल ऐसे अगर आप इस क्वेश्चन में आ जाए थर्ड पार्ट में, इसमें भी अगर आप देखें तो यहाँ अगर मैं वन पुट कर दूँ और यहाँ अगर मैं टू पुट कर दूँ तो उससे हमारा आंसर क्या होगा, ज़ीरो। देखिए इधर वन पुट करें, वन माइनस वन ज़ीरो, और ज़ीरो को किसी इस वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो, और जब कोई भी टर्म जो है ऊपर पड़ी हो उसको जब हम नीचे ज़ीरो हो ज़ीरो से डिवाइड करेंगे तो आंसर इन्फिनिटी आ जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही अगर मैं इधर एक्स की जगह पर टू भी पुट कर दूँ तो टू माइनस टू क्या होगा, ज़ीरो, और ये ज़ीरो को जब हम इस टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टर्म भी ज़ीरो बन जाएगी, यानी पूरी टर्म ज़ीरो हो जाएगी। और ऊपर कोई भी टर्म हो जब उसको हम नीचे ज़ीरो से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आएगा, इन्फिनिटी। आपने बस ये बात जहन में रखनी है कि ओवर के नीचे अगर कभी भी वैल्यू ज़ीरो आ जाए तो उस वैल्यू को जब हम नीचे ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो आंसर इन्फिनिटी आता है। ये आपको पता होगा, नहीं भी पता तो इस चीज़ को जहन में बिठा लें कि कोई भी वैल्यू को जब ज़ीरो से डिवाइड किया जाता है तो इन्फिनिटी आंसर आता है, ठीक है। तो जब वो इन्फिनिटी आंसर आएगा तो हम फंक्शन को डिफाइन तो नहीं ना कर सकेंगे, वो तो इनफाइनाइट फंक्शन हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि ये जो सेट है इसकी डोमेन क्या होगी, set of all real number, यानी सारे के सारे रियल नंबर का सेट, लेकिन कौन सी वैल्यूज़ नहीं होनी चाहिए उसमें, वन और टू नहीं होनी चाहिए। तो वही मैंने लिखा है कि the set of all real number except when x belongs to one and two, यानी जब एक्स की वैल्यू वन और टू होगी उसके अलावा बाकी सारे के सारे रियल नंबर जिसकी क्या होंगे, डोमेन होंगे। इसका ये ट्वेंटी पार्ट देख लें, इसमें भी अगर आप गौर करें तो अगर मैं यहाँ एक्स की जगह पर ये सेवन है ना, तो यहाँ अगर मैं क्या पुट कर दूँ सेवन, तो सेवन माइनस सेवन क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो function doesn't remain real when x exceed seven, यानी अगर मैं यहाँ सेवन पुट करूँ या सेवन से छोटी वैल्यू, जैसे सेवन पुट करें यहाँ पे तो seven minus seven zero, six उससे छोटी वैल्यू होगी तो seven minus x, six one, तो, अ, सिक्स में से अगर फाइव माइनस करूँगी तो टू, यानी कोई भी ऐसी वैल्यू जो कि सेवन या सेवन से छोटी होगी उसको जब लिखूंगी तो कोई ना कोई हमें पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी, और पॉजिटिव वैल्यू का स्क्वायर रूट हम फाइंड कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं सेवन से एक्सीड कर जाऊँ, यानी सेवन से बड़ी वैल्यूज़ की तरफ जाऊँ, जैसा कि एट, नाइन, टेन कोई भी, तो उसको जब आप यहाँ पर पुट करेंगे तो वो जैसे यहाँ एट पे कर लें तो सेवन माइनस एट माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर रूट क्या होगा, वही इमेजिनरी वैल्यू। तो इसी तरह से नाइन देखें तो वो सेवन माइनस नाइन क्या होगा, माइनस टू। तो माइनस टू का जब हम लेंगे स्क्वायर रूट तो वो हमें इमेजिनरी वैल्यू देगा। तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि कोई भी ऐसी वैल्यू जो कि सेवन से एक्सीड कर जाएगी, अगर एट नाइन कोई भी वैल्यू होगी तो वो क्या करेगी, वो इसको इमेजिनरी बना देगी, तो वो उस पर हम फंक्शन डिफाइन नहीं कर सकेंगे। तो फंक्शन सेवन या सेवन से छोटी वैल्यूज़ होनी चाहिए, उससे बड़ी नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा अगर हम इस तरफ बात करें इसके केस में, तो यहाँ अगर हम थ्री में से माइनस थ्री लिखते हैं तो भी ठीक है। अगर मैं यहाँ पर माइनस थ्री से एक नंबर बड़ी वैल्यू, माइनस थ्री से एक नंबर बड़ी वैल्यू क्या होती है रियल लाइन में, माइनस टू। वैसे तो टू थ्री से छोटा है, लेकिन माइनस में जितनी छोटी वैल्यू होती है उतनी बड़ी होती है, ऐसा ही है ना। तो यहाँ जब मैं माइनस टू लिखूंगी, three minus two one, one का स्क्वायर रूट वन। इसी तरह से अगर मैं माइनस वन लिख दूंगी, three minus one two, two का स्क्वायर रूट भी आ जाएगा कोई ना कोई पॉजिटिव वैल्यू। तो अगर मैं थ्री से बड़ी वैल्यू ले लूँ, सॉरी माइनस थ्री से छोटी वैल्यू, बड़ी वैल्यू लूँगी, जैसा कि minus two minus one zero one, तो वो कोई ना कोई वैल्यू देगा। लेकिन अगर मैं माइनस थ्री से कोई ना कोई छोटी वैल्यू की तरफ आऊँ, जैसा कि माइनस फोर माइनस फाइव, तो वो इन्फिनिटी आंसर देगा। जैसे यहाँ माइनस फोर पुट करें, plus minus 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 one, minus one का स्क्वायर रूट कोई इमेजिनरी आ जाएगा आंसर। इसी तरह से माइनस फाइव पुट करें, three minus five minus two, minus two का स्क्वायर रूट फिर एओटा आ गया। तो अगर यहाँ पर हमारे पास थ्री से सॉरी माइनस थ्री से हम क्या करें, बड़ी बड़ी वैल्यूज़ लेंगे, यानी माइनस टू माइनस वन तो तो ठीक है, लेकिन अगर माइनस थ्री से छोटी वैल्यू ले तो ये आंसर हमें इन्फिनिटी दे देगा। तो यही बात को मैंने यहाँ डिस्क्राइब कर दिया, और इसका मतलब है इसकी डोमेन क्या होगी कि माइनस थ्री से बड़ी वैल्यूज़, यानी छोटी नहीं उससे होनी चाहिए। और दूसरे इसके केस में क्या है कि सेवन से छोटी छोटी वैल्यूज़, यानी minus three less than equal to x और less than equal to seven, यानी माइनस थ्री से लेकर सेवन तक और इनके दरमियान की वैल्यूज़ इसमें अगर पुट करेंगे फंक्शन में तो हमारा आंसर जो है वो कोई ना कोई वैल्यू देगा, फंक्शन जो है वो कोई वैल्यू देगा। अगर हम उसके अलावा कुछ कर देंगे तो वो एओर्टा की फॉर्म में हो जाएगा और फंक्शन डिफाइन नहीं होगा। इसके 21 ये जो क्वेश्चन है उसका देख लें, उसमें तो उन्होंने हमें क्या कहा है कि ये फंक्शन दिया और वो कह रहे हैं कि ये तब होगा जब x की वैल्यू टू या उससे छोटी हो। देखें ये रियल लाइन पे मैंने इसको आ, समझाने के लिए थोड़ा बताया है कि ये रियल लाइन है, टू और टू से छोटी वैल्यूज़ क्या होंगी, टू और टू से छोटी वैल्यू, ये है ना टू, यहाँ से लेके यहाँ तक ये सारी वैल्यूज़। इसी तरह से इसके केस में क्या होगा, टू से बड़ी वैल्यूज़, तो टू से बड़ी ये वैल्यू, तो इसके केस में यहाँ की सारी वैल्यूज़ आ रही है, इसके केस में यहाँ की सारी वैल्यू आ रही है। तो अगर ओवरऑल हम देखें तो ये सारी की सारी रियल लाइन ही नहीं बना देगी। कंडीशन तो कोई है नहीं है, कोई लिमिट मतलब उन्होंने डिफाइन तो की नहीं है कि सिर्फ इस लिमिट तक हमने जाना है, तो ये चलता ही जाएगा। तो इसका मतलब है इसकी डोमेन क्या होगी, सारी की सारी रियल लाइन। क्लियर है। उसके बाद अगर आप नेक्स्ट ट्वेंटी टू पार्ट देखें तो यहाँ पर जो फंक्शन है, अगर हम नीचे माइनस वन पुट कर दूँ तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा, ज़ीरो, और कोई भी वैल्यू को ज़ीरो से आप जब डिवाइड करोगे तो क्या होगा, आंसर हमें इन्फिनिटी दे देगा। बिल्कुल ऐसे अगर ऊपर के केस में बात करें तो फोर अगर मैं पुट करूंगी तो तो ठीक है, फोर से छोटी फोर पुट करूंगी तो वो भी ज़ीरो दे देगा, तो फोर हम शामिल इसमें नहीं कर सकते। और अगर फोर से बड़ी वैल्यू भी लूँगी जैसे फाइव और मतलब कोई भी, तो वो भी हमें कोई वैल्यू देगा। अगर मैं यहाँ पर टू मतलब फोर से छोटी वैल्यू रखूँ जैसे कि टू, तो वो क्या करेगा कि फोर माइनस टू माइनस में वैल्यू देगा, तो वो भी मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर डिफाइन कर रही हूँ कि the function is not defined when x is equal to minus one. Similarly अगर न्यूमरेटर की बात करें तो वो नेगेटिव होगा when x less than four, four से कोई भी छोटी वैल्यू लिखें तो वो भी नेगेटिव देगा, यानी थ्री टू कुछ भी पुट करो तो नेगेटिव वैल्यू देगा। So the domain of the function क्या होगी कि जो रियल लाइन है अगर उसमें से माइनस वन को निकाल दिया जाए और इस तरफ क्लोज इंटरवल है, इस तरफ ओपन इंटरवल है। ओपन इंटरवल का क्या मतलब है कि ये फोर इसमें इंक्लूड नहीं है, तो फोर के अलावा थ्री तक वैल्यूज़ जो हैं, तो अगर उन वैल्यूज़ को रियल लाइन में से निकाल दिया जाए, यानी माइनस वन से लेकर थ्री तक वैल्यूज़ को निकाल दिया जाए, तो बाकी फोर फाइव सिक्स सारी की सारी जो है और इधर से माइनस वन से छोटी वैल्यू सारी की सारी इसकी क्या बनाएंगी, डोमेन बनाएंगी।